विद्यार्थी मित्रों मुकेश रामोल्या डिजिटल एजिक्विशन नी अंदर आप सवनू आर्दिक स्वागत छे। विद्यार्थी मित्रों आपड़े तुर्ण दवस सामाजिक विग्णान मा प्रस्णों नंबर तेर नो अजे प्रस्णों नंबर तेर नो अभ्यास करवानों छे। मध्य युगना मुगल कालुन साहित्य नो परिजए आप तो मध्य युगने अंदर मुगल काड़ समय द्रम्यान कया कया सहित्य protect on विकास सही हुआतो अन्य ये साहित्य कया करता द्वरा लख्वामा आवी हो तो एना विसे आपड़े समझ प्राप्त करिए तो मध्य युगनी अंदर मुगल बादसा हो और तेमी शाही परिवार वाल वसाते हके तूर्की भाषना वारे जान कार होदा अने खास तूर्की भाषाना लेखोको होता इमनी अंदर बात करिये तो खास तमाई जोईशको शको बाबर नामा बाबर उपर चे मुगल सल्ततनों पायो नाखो आवड़ो जे बाबर होतो इमने बाबर नामा लखेलो होतु तो मुगल बाच्छा बाबर है तूर्की भाषा मा तुझू के बाबरी अलके फार्शी भाषा नी अंदर बाबर नामा और बाच्छा जहांगीर है तुझू के जहांगीरी नामनी आत्मकथाओ लखेचे आत्म कथा आटले कोई व्यक्ति उपर खास एना जन्म थी लए औने मुरुत्यू सुदीना जेकाई कार्य करेला होई एना संदर्भों मा जेकाई लखेलू होई एमने आत्म कथा कई शकाई तो यह प्रमाने आया तुर्की भाषानी अंदर मुगल बाद्चा बाबर अतो मतलब यहां फार्षी भाषानी अंदर बाबर नामा यहां पोतानी आत्म कथा औना जहांगीरे तुझू के जहांगीरी नामनी आत्म कथावो लखे होती अने हुमायूनी जे बे नती गुलबद बेगम यहांगीरे आत्म कथा लेकी यहती जेनू नाम तो हुमायू नामा तो आप्रमाने अलग अलग पोतानी आत्म कथा वो लखे औने ए समयना साहित्यों आपने परिचे करावे छे तो याद राग जो विद्यार्थी मित्रों के बाबरे तुर्की भाषानी अंदर तुजू के बाबरी अने एनी एज हर्षी भाषानी अंदर बाबर नामा त्यार बाद जहांगीरे तुजू के जहांगीरी अने हुमायूनी जे बे नती गुलबद बेगम यहांग यहांग आत्मक थावो लखवा मावी छे त्यार बाद बात करी तो बाद सा ओरंग जेवे सिध्ध हस्त लेखक तो एले के पोटे जेकाई साहित्यन इंदर यह आगवी रूची धरावतो होतो अने पोटे पौन लखान करतो होतो लेखकतो एतला माटे मुगल बाद सा बहादूर सा साहित्यन इंदर आवा करतावो अथवतो लेखको आपने जोवा मुडए छे अने खास ए समयन इंदर बाद सा अकबरना समयमा तुलसी दास, सुर्दास, केशव दास, रहीम वगेरे हिंदी बाशाना महान साहित्यकारो थाई गया हाता तो आवाजे साहित्यकारो होता यमने ए समयन इंदर साहित्यनों खास अभ्यास करी अने अलगलग कुरूती वो लखवामा आवेली छे अने आम आखा देशनी इंदर खणा भागो नी इंदर तो रहीमना दोहा आजे पोन प्रचले चे के रहीमना दोहा ए समयना तुलसी दास, सुर्दास, केशव दास, रहीम महान साहित्य करो थेग्या अने पोताना कलम द्वारा एमने सारामसरू खेडान करेलू जोवा मड़ाये छा बाद सा अकबरे महाबारत, रामयान, अथर्ववेद, भगवत, गीता, पंचितंत्र वेगरेक रंतों न अनुवाद करोवा माटे एक स्वतंत्र मित्रों खातानी रचना करी है अलेके पोतना राज्येना दर्वारनी अंदर एक खास अलग अलग व्यक्तिवनी निम्नुक करी अने एक विभाग पड़वमा आवी होतो के जेना द्वारा साहित्यनों सारामसरों विकास ठेए लोकों साहित्यने वांचि शके अगर नों इतियास ये लोकों भविष्यन भुद्काण नियंदर के भविष्यन इयंदर तमें जोई शको के भुद्काण मा बनेले जेगे घटना हो छे येने जो आलेक वमा आवेली होई तो भविष्यना लोकों से येने वांचि शके समझी शके और गिनान प्राप्त करी शके तो आ माटे बादसा अग अबर नामा छे उमाईउ नामा छे अगबर नामा छे आम अलग अलग सासको द्वारा यमने आतम कथाऊन लखवामा आवेले छे ये समये अबोल फजले फार्शी भवाशानी अंदर आई ने अकबरी नामनो एतियाशी गरंथ लख्यो अने ते अकबर नी आत्म कथा लखे अकबर नामा लखे चे तो यादर्याग जो विद्यार्थी मित्रों अबूल फजल फार्षी भाषा नी अंदर आईने अकबरी आये तमे फोटोग्राफ जोई शको छो आईन अकबरी नो एतियासी ग्रंथ लखानो अने अकबर नी जा आत्म कथा चे यहमनू नाम अकबर नाम छे अबूल फजलनों भाई फेजी फार्षी भाषा नो महान कवी हतो अने यहमने संस्कृत गंतुनो ग्रंथो नो गणा बदा फार्षी भाषा मा अनुबात करवा मा आवेलो छे तो जे आव पर आपड़ा भिणाम न अबूल फजल जे फार्षी भाषा निंदर अकबर न अलके आई ने अक्बरी नामनो ग्रंथ लख्यो होतो तो यहनो भाई अभूल फजल नो भाई एतो फेजी के जहें फारशी भाषानो महान कवी होतो अने यमने संस्कुरुत ग्रंथों नो फारशी भाषामा अनुवाद करेलोचे त्यार बाद विद्यार्थि मीत्रो आपने जो वाजाई ये तो प्रस्ट नमबर चवुद भारत मां उर्दू भाषाना विकास नो परिचाई आपो के भारत नी इंदर उर्दू भाषानों विकास के वो थयो इना साहीतियों के वा प्रकार ना हाता अथ्रवा तो ये समय मां कया कया लेखक अने कवी वो थय गिया तो इ जन्मत हो योग ये वो मानमा मा आवे छे समय जता आ नवी भाषा साहीतियों द्रश्टिये सवुथी सम्ब्रूद गणाती बारत नी अन्य भाषावोनी समकक्ष बनी के बारत नी अंदर हालमा मान्य बाविस भाषावो चे आपड़ा बंधरन प्रमाने तो इये समय नी वा जाओ तो वली मर्दद मिर्तकी मीर नजीर अकबराबादी अस्दुल्ला खान गालिब वगेरे महान कवी वो थे गया तो यह समय नी इंदर आब दा जे महान कवी वो थे गया तो इस पुतना कलम द्वारा सारम सारू प्रदान करी यह साहीतियों ने बहु आगूस थाना प् आपड़ीयों चे आए बाजू मतमने जे फोटोग्राप सापवा माव्यों चे एक गालिब नोचे अधारमी सदी मां उर्दू गद्यस विकस्यों अलके गद्यस आहीतियों लजे लखान वाड़ों पाठवाडों चे तमें भाग चोही सको छो तो इन्हें गद्यस आहीतिय चे रहे कावियों में होई तो इन्हें पध्य कई शकाए तो अधारमी सदीनी अंदर गद्यस आहीतियों विकास थाई छे उर्दू मां अनेक मवलिक ग्रंथो रचाईया छे मवलिक ग्रंथो ओटले पोताने विचार सक्ति प्रमाने जेकाने रजुवात करवा मावेली मुहमद हुशेन आजाद रचित दरबारे अकबरी एक महत्वनों ग्रंथ छे तो यादर एक जो विद्यार्थी में तो आवा प्रस्णों चोड़का खाले जिग्या अने विकल्प मां पुछाई जाई छे तो मुहमद हुशेन आजाद रचित अलेके मुहमद हुशेन ने एक ग्रंथ लखेलो छे चेनु नामचे दरबारे अकबरी आ समयमा भारतिय भाषावों मा थेला नवलकथा ना विकासने साथे उर्दू नवलकथावों न पुण विकासने वो छे कि आपड़े जे नवलकथावों वोई नवलिकावों अपड़े गुजराती मां बणियां चीए तो नवलकथा छे यह सरुवात थिलेन अंत सुद्धीनी अंदर बहु लांबो टोपिक होई छे लांबो गद्य लेखन होई छे के जनींदर नानना प्रसंगों वर्णवमा मा आविया होई छे यहने केवाई नवलकथा चेरे नवलिका होई यह नवलकथा नो नानो टोपिक छे के नानो यह प्रसंग यहां वर्णवमा मा आवेलो होई छे तो नवलकथा लांबी होई चेरे नवलिका टुकी होई छे तो यहम एया समयनी अंदर भारतियो भाषावनी अंदर थेला नवलकथाना विकास ने साथे उर्धू नवलकथावनों पन सारोयव विका सयलो जोवा मड़ाय छे तो विद्यार्थी मित्रो आपणे आजना विडियो लेक्षे नियंदर आप आया सुदी राखीशो अगाउना विडियो लेक्षे जोवमाटे खास चैनलना सब्स्राइब कर जो लाइक कर जो औने अन्य विद्यार्थियोंने शेर कर जो त्या सब्सक्राइब सो जय हिन जय भारत